दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आपको और आपके परिवार को मेरे तरफ से और PDS Mumbai की तरफ से नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएं। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने ये ज़रूर सोचा होगा कि नए साल में क्या करना है, क्योंकि दोस्तों जब नया साल आता है तो एक उमंग आता है और वो उमंग आता है कुछ नया करने की। ऐसा लगता है कि पुराने साल में जो किया तो किया, लेकिन अब नया साल आने वाला है तो थोड़ा अलग करते हैं। दोस्तों, इंसान को अलग करने के लिए हमेशा सोचना चाहिए, नया साल हो या पुराना साल हो, लेकिन नए साल में लोग अलग ही कुछ सोचते हैं। दोस्तों, अलग सोचना और करना ये अच्छी बात है, लेकिन कल मैं देखा दारू के दुकान पे बहुत ज़्यादा भीड़ लगी हुई थी। मुझे ऐसा लगा कि शायद फ्री में यहाँ दारू बट रहा होगा, लेकिन दोस्तों फ्री में कोई किसी को कुछ भी नहीं देता है, तो दारू क्यों कोई देगा। देखिए, नए साल में कुछ अलग करना चाहिए, अच्छा सोचना चाहिए कि मैं कुछ अच्छा करूं, अलग करूं। लेकिन दोस्तों, क्या अलग करने के लिए दारू ही बचा है? लोग दारू पीते हैं, नशा करते हैं। देखिए, नए साल में आपको अच्छा करना चाहिए, न कि बुरा करना चाहिए। दारू पीना दोस्तों एक बुरी आदत है जो कि आपके परिवार को एकदम बर्बाद कर देता है, आपको भी बर्बाद कर देता है। दोस्तों, दारू नहीं पीना चाहिए। मेरा राय ये नहीं है कि दारू आप पीते हैं तो गलत है, लेकिन दोस्तों दारू पीना गलत है। दोस्तों, नए साल में आप अपने आप को सुधारिए, अपने परिवार को सुधारिए। कोशिश कीजिए कि आप पुराने साल से बेहतर साबित हो सके नए साल में। लेकिन दोस्तों, दारू के दुकान पे जिस तरह से मैं लाइन देखा, मुझे बहुत ही बुरा लगा। दोस्तों, ड्राइवर हूँ मैं, 20 साल से गाड़ी चला रहा हूँ, लेकिन दोस्तों मैं कोई भी नशा नहीं करता हूँ। ना ही तंबाकू खाता हूँ, ना ही सिगरेट पीता हूँ, ना ही दोस्तों पान खाता हूँ, ना ही गुटखा खाता हूँ और ना ही दारू शराब पीता हूँ। कुछ भी दोस्तों मैं नशा नहीं करता हूँ। एकदम मतलब कि अपने आप को मैं संभाल के रखा हूँ, बचा के रखा हूँ। दोस्तों, मैं गाड़ी भी किसी से कम नहीं चलाता हूँ। जब मैं ड्राइवर होकर के कोई नशा नहीं करता हूँ, आप लोग तो अलग-अलग काम करते हैं, अच्छी पोजीशन है, अच्छे आचार विचार हैं, तो आप दारू को क्यों अपने जीवन में शामिल करते हैं? दोस्तों, दारू छोड़िए, नए साल में कुछ अलग सोचिए। दोस्तों, मैंने दारू का नाम लिया तो शायद कितने लोगों को अच्छा ना लगे। अगर आपको अच्छा ना लगे दोस्तों तो भी आप कमेंट में लिखना, अगर आपको अच्छा लगा हो तो भी आप कमेंट में लिखना। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं किसी जानकारी के साथ किसी और वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। आप दोस्तों अपने परिवार के साथ खुश रहिए और नए साल का एंजॉय कीजिए। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में किसी जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत, happy Newyear.